हेलो फ्रेंड्स मैं डॉक्टर भरत बहरे सीनियर कंसर्टेंट अटाश हेल्ट के द्वार का आज मैं आपको बताने जा रहा हूं कि एशेल इंजरी क्या होती है और उसके लिए ट्रीक्मेंट में सजिरी में हम एक्जैक्टी करते हैं अगर हम बात करें एशेल की तो एशेल हम हमारे टीबिया और फीमर बोन की स्टेबिलिटी के लिए रिस्पॉंसिबल होता है स्पोर्ट्स इंजरी में यह एशेल लिगमेंट जो यहां पर दिख रहा है यह डामेज हो जाता है और तूटके नीचे गिर जाता है इसको वापिस से बनाने की प्रक्रिया जिसे हम एशे री कंस्रक्शन कहते हैं उसके लिए हमें नी के पास से ही मसल से होती है उनको एज़े ग्राफ इस्तेमाल करना होता है कई बार वह घ्राफ हम घुटने की उपर की हड़ी के पास से या कॉडविसेस मसल से भी लेते हैं कभी हमें जरूरत पढ़ने पर हम उसे नीचे पैरोनि आएछ साइट से एक टनल बनाते हैं जो बाहर कि तरफ फीमर में निकलती है, फीमर में हम ग्राफ्ट को बाहर की तरफ एक बटन से यूजली फिक्स करते हैं, और टीबिया में उसे एक श्कुरू की तरफ fix करते हैं, इसके बाद हम जॉइंट को क्लोज कर देते हैं, यह एक arthroscopic surgery होती है और इसके बाद हम patient को बहुत जल्दी mobilize कर सकते हैं So ACL surgery is a keyhole surgery for any related queries and any related injuries आप आताश healthcare द्वारता में हमसे संपर्द कर सकते हैं धन्यवाद